Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस करने वाले हैं MPPSC 2019 के रिजल्ट के बारे में। एक नया अपडेट है। अपडेट ये है कि हाई कोर्ट जबलपुर ने स्टे जो है हटा दिया है। तो अब स्टे जो है हट चुका है और जो जो रिजल्ट होगा ये याचिका के निर्णय के अधीन होगा। तो बात करते हैं बेसिकली याचिका के निर्णय अधीन का मतलब क्या होता है। Let's talk about this one. पहली बात तो यह है कि न्यूज़पेपर ने कटिंग निकाली है। इस समय हाई कोर्ट ने MPPSC की भर्ती प्रक्रिया से रोक हटाई है। अब इसमें यदि आप पढ़ने की कोशिश करें तो आपको विजुअल्स दिख रहे होंगे। Let me read this one to you. लिखा है यहाँ पर मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के बारे में कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने बुधवार को जारी आदेश में संशोधन करते हुए psc की भर्ती प्रक्रिया पर लगाई हुई रोक बुधवार को हटा दी है। तो यदि आपको विजुअल्स नहीं आ रहे तो मैं थोड़ा जूम करता हूँ। यहाँ पर लिखा है चीफ जस्टिस मोहम्मद रफीक और जस्टिस विजय कुमार शुक्ला ने यहाँ पर लिखा है कि केवल psc की प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम को याचिका के निर्णय अधीन रखने का आदेश जारी किया है। डिवीजन बेंच ने psc की ओर से दायर आवेदन पर सुनवाई के बाद संशोधन आदेश जारी किया गया है। तो ये कल का अपडेट है, कल ये जारी किए गए हैं, तो इनको आप याद रखें। psc की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत सिंह ने आवेदन दायर किया था और यहाँ पर कहा था, जस्ट वन सेकेंड, यहाँ पर उन्होंने एक रिक्वेस्ट की थी psc हाई कोर्ट से कि जो प्रोसेस है इसको बंद ना किया जाए बिकॉज इसके कारण काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो हाई कोर्ट ने 21 जनवरी को psc की भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगाते हुए psc की प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम को याचिका के निर्णयाधीन रखने का आदेश दिया था। आवेदन में आदेश को स्पष्ट करने का अनुरोध किया गया था। सुनवाई के बाद डिवीजन बेंच ने आदेश में संशोधन कर दिया। तो ये एक नया बदलाव है। अब इसमें कुछ नए बदलाव ये हैं कि ये जो है ऐसा नहीं है कि भर्ती प्रक्रिया पे बिल्कुल साफ साफ हो गया है, अभी भी यहाँ पर बेसिकली निर्णय अधीन कर दिया गया है याचिका के आधार पे। तो ये यहाँ पे मामला क्या है, यहाँ पर मामला ये है कि सामाजिक संगठन सपाक्स और अन्य कई जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा दायर याचिका में कहा गया कि psc की प्रारंभिक परीक्षाओं के परिणाम जारी करते समय आरक्षण प्रावधानों का पालन नहीं किया गया। प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में अनारक्षित चालीस प्रतिशत, ओबीसी सत्ताईस प्रतिशत, एससी बीस प्रतिशत, एसटी सोलह प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस दस को मिलाकर एक सौ तेरह प्रतिशत आरक्षण दे दिया गया। तो ये psc का जो फॉर्मेट है ये उन्होंने खुद का अपना इनोवेशन फॉलो किया था और इसके चलते ये कॉम्प्लिकेशन हुआ। इसके साथ ही सिविल सेवा नियम 2015 में किए गए संशोधन को बेसिकली प्रभाव से लागू कर दिया गया और मेरिट में आने वाले आरक्षित वर्ग के आवेदकों को अनारक्षित सूची में शामिल नहीं किया गया। तो बड़ा कॉम्प्लिकेशन ये था, बेसिकली जो मेन इशू था ये था कि अनारक्षित जो श्रेणी में है उसमें आरक्षित वर्ग के श्रेणी के जो टॉपर्स थे, जो मेरिट लिस्ट में थे, उनको भी शामिल नहीं किया गया। इससे आरक्षित वर्ग के कट ऑफ मार्क्स बढ़ गए और इक्कीस जनवरी को हाईकोर्ट ने आदेश जारी कर psc की संपूर्ण भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगाते हुए psc की प्रारंभिक परीक्षा के परिणामों की याचिका के निर्णय के अधीन रखने का आदेश जारी किया था। अब यहाँ पे लिखा है याचिकाकर्ताओं की ओर से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट संतोष पाल हैं, रामेश्वर सिंह ठाकुर हैं, हर्ष बुंदेला और विनायक साहब पैरवी कर रहे हैं। राज्य शासन की ओर से उप महाधिवक्ता हैं स्वप्निल गांगुली जो कि पैरवी कर रहे हैं। यहाँ पे एक ये एक लेटर पैड जो काफी फेमस हुआ था, इसमें आप लोगों को देखा होगा, ये लेटर पैड काफी चर्चा में था। ये है बेसिकली लेटर पैड है रामेश्वर सिंह ठाकुर जी का। और लेटर पैड में यदि आप देखें तो यहाँ पे उन्होंने अपने लेटर पैड में जिक्र किया है कुछ चीज़ों के बारे में। कुछ चीज़ों को मैं आपको दिखा देता हूँ, let me show few of things. कुछ छोटी छोटी चीज़ों को हम दिखा देते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। तो अपने लेटर पैड में उन्होंने कुछ चीज़ों के बारे में जिक्र किया था, जैसे कि यहाँ पर प्रॉपरली उन्होंने डिस्कस किया था अपने लेटर पैड में कि psc परीक्षा परिणाम रिजल्ट सहित संपूर्ण भर्ती प्रक्रिया पर हाईकोर्ट ने एक स्टे का आदेश जारी किया है। और इस स्टे के आदेश में देखा जाए तो यहाँ पर जो स्टे किया गया है इसमें हाई कोर्ट ने संपूर्ण भर्ती प्रक्रिया होगी याचिका के निर्णयाधीन। अब ये निर्णयाधीन कर दिया याचिका के आधार पर। चार फरवरी को आवश्यक रूप से सुनवाई की गई, इसमें सुनवाई की जाएगी। इसमें देखा जाए तो मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाले डिवीजन बेंच ने psc ने हाई कोर्ट में दिनांक पच्चीस एक दो हज़ार इक्कीस को दाखिल किया था, ये पूरा बताया गया है। और सत्ताईस जनवरी को यह स्पष्ट कर दिया गया कि भर्ती प्रक्रिया पर जो रोक लगी है उसको हटा दिया गया है और इसको अब निर्णय के अधीन कर दिया गया। तो चार फरवरी को जो निर्णय होगा उसमें पता चलेगा। मध्य उच्च न्यायालय की सारी चीजें वही लिखी हुई है, तो मैं इसको ऐसे रीड नहीं कर रहा हूँ, इसको आप देख लेंगे बाद में, but that's not that important. But most important ये है कि जो प्रोसेस है उसको वापस से निर्णयाधीन कर दिया गया, तो प्रोसेस चीजें बाकी वापस से स्टार्ट हो गई हैं। अब यहां पर बात बनता है हमें क्या करना चाहिए, व्हाट वी शुड डू. देखिए, आपकी तैयारी ऑलरेडी चल रही थी और आप लोग शानदार तरीके से तैयारी कर रहे थे। आप लोगों को करना ये चाहिए कि अपनी तैयारी को बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरीके से करें। MPPSC 2019 यदि आप दे रहे हैं तो बिल्कुल तैयारी को इसको ऑर्गेनाइज तरीके से करें और बिल्कुल आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में किसी भी तरह से आप ढिलाई ना रखें। चूंकि यदि आपने थोड़ी ढिलाई किया और ये सोचा कि हो सकता है एग्जाम डिले हो जाएगा और एग्जाम यदि टाइम पे हो गया तो समझिए आपको बहुत बड़ा दुख होगा। आप समझिए आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई यदि कर रखा है या प्रीलिम्स क्वालिफाई करने वाले हैं तो आप सिलेक्शन के काफी नजदीक हैं। एक स्टेज आपने पार कर लिया, अब आपको मेंस क्वालिफाई करना है। ये जिन लोगों को ये लग रहा हो कि अगले साल प्रीलिम्स देंगे फिर मेंस देंगे और उसमें सिलेक्शन लेंगे, देखिए एक्चुअली वो पूरा एक नया प्रोसेस है, फिर आप मेंस के लिए इंतजार करोगे। तो अभी आपके पास आपके सामने मेंस 2019 का है, तो इसको पूरी शिद्दत से मेहनत करिए, कोशिश करिए इसी बार आप सिलेक्शन ले लें, नौकरी पा जाएं और जिस नौकरी में भी हैं तो आप उसको बेहतर कर पाएं। तो कहीं ना कहीं इस मेंस को पूरी शिद्दत से करें। यदि आपने प्रॉपर ऑर्गेनाइज तरीके से तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो हमारे प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने मेंस की तैयारी को ऑर्गेनाइज तरीके से कर सकते हैं। मैं सजेशन आप लोग को यही दूंगा कि चीज़ों को ग्रांटेड बिल्कुल ना लें। बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि हाँ चलो ठीक है, इस बार का प्रीलिम्स तो मेंस पता नहीं कब होगा, होगा नहीं होगा, चलो अब 2020 के प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं। यदि आपने प्रीलिम्स 2019 क्वालिफाई कर रखा है तो पूरी शिद्दत से इसके मेंस की तैयारी करें। चूंकि एक स्टेज आपने ऑलरेडी क्वालिफाई कर रखा है तो अब आपको मेंस की सिर्फ तैयारी करना है और यदि आपने पूरा ऑर्गेनाइज तरीके से आपने कंप्लीट कर लिया तो आपके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। और समझिए हर किसी का लेवल आपके जैसे ही है, ज़्यादा कोई फर्क होता नहीं है, सब ऑलमोस्ट एक रेंज पे ही फ्लोट कर रहे होते हैं। हाँ ये है किसी ने आंसर एंड प्रैक्टिस थोड़ी पहले से कर रखा है, थोड़ी एज मिल जाती है, लेकिन यदि आप एक महीने तक कंसिस्टेंटली मेहनत करेंगे तो आपको ही बेनिफिट मिलेगा। एक क्वेश्चन ये है कि जहां पर कुछ लोग कहना यह है कि अभी हम पिछले कई महीनों से आइडल पड़े हुए थे, खाली पड़े हुए थे, अब क्या करें।
एक फार्मूला मैंने आपको बताया था, जब आप एक ऑटो में बैठते हैं, ऑटो में मान लीजिए तीन चार लोग यहाँ पे मान लीजिए ऑटो में प्रॉपर सभी लोग बैठे हुए हैं और यहाँ पर किसी ज़्यादा सीट खाली नहीं, पांच लोग ऑलरेडी बैठे हुए हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर आप एक जंप कर गए और यहाँ पर आपने अपनी सीट बना ली, तो आपको बहुत ज़्यादा सीट मिलती नहीं, आपका ये पोर्शन थोड़ा बाहर रहता है। लेकिन जब ऑटो में आपने देखा होगा गड्ढे वगैरह होते हैं तो उसमें ऑटो में मूवमेंट होता है, तो मूवमेंट होने के कारण क्या है कि इसमें जब आपके अंदर कंसिस्टेंसी है तो आप ये प्लेस अपना डिस्प्लेस करके प्रॉपरली एक प्लेस अपना बना लेते हो। तो कहीं ना कहीं ज़रूरी ये होता है कि आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है, आप लोगों ने फील किया होगा कि जब ऑटो में स्पेस स्टार्टिंग में नहीं होती लेकिन थोड़ी दूर ऑटो चल जाता है तो आपको स्पेस मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं यही चीज़ यहाँ भी काम करती है। यदि आपने कंसिस्टेंटली काम किया और आपने यदि अगले 15-20 दिन कंसिस्टेंटली काम किया तो डेफिनेटली आपको स्पेस मिल जाएगा और आप भी मेंस क्वालिफाई कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेशन ये दूंगा कि आप लोग अपनी तैयारी को बिल्कुल ढीला ना करें, आपके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी काफ़ी क्लोज है, तो डेफिनेटली आप लोग पूरी शिद्दत से मेहनत करें। यदि आप लोग को ये चाहते हैं कि आप लोग मेंस की आंसर राइटिंग करना चाहते हैं हमारे साथ में, तो मेंस की आंसर राइटिंग की प्रॉपरली टेस्ट सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन मैं जल्दी दे दूंगा। आप learn services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मेंस के, हालांकि learn services प्लस में वो शेयर किया जाएगा, बट स्टिल उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको जल्दी दे दूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरा आप लोगों के लिए ये है कि यदि आप लोग प्लस कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं, कॉल करते हैं नंबर पे double eight two six zero double three zero eight four. You can call me in this number, और जो भी क्वेरीज हैं आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। तो प्लस कोर्सेज की जानकारी के लिए आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो डिस्कशन को भी वाइंड अप करते हैं। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए थैंक सो मच। जो फ्रेंड्स नए हैं, जो लोग प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रीलिम्स के लिए बता दूं आप लोगों के लिए शाम को ऑलरेडी एक क्लास चल रही है इस समय कंसिस्टेंटली, रात को 10 बजे स्टार्ट होती है, 10 पीएम पे, और ये क्लास होती है करंट अफेयर की। ये करंट अफेयर होता है मध्य प्रदेश का, तो करंट अफेयर मध्य प्रदेश का इसमें आप लोग जरूर पार्टिसिपेट किया करें। और आप लोग एक शानदार चीज लेके आए मध्य प्रदेश हिस्ट्री, जहां पे काफी लोगों को कंफ्यूजन था और हिस्ट्री में काफी लोगों की डिमांड भी थी। तो हिस्ट्री जो है मध्य प्रदेश की हिस्ट्री का एक नया कोर्स लॉन्च हो रहा है जो यही यूट्यूब में आपको कवर किया जाएगा। ये कुछ नए डेवलपमेंट हैं और मेन आंसर प्रैक्टिस ऑलरेडी शाम को 4 बजे होती है, तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर ही सकते हैं। तो डिस्कशन को भी वाइंड अप करते हैं। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए थैंक सो मच। वीडियो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और सबसे अच्छी बात यह है, अपने दोस्तों को भी बोल दीजिएगा इस चैनल के बारे में, because this is gonna be grand channel. इसमें सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मतलब सब कुछ। So think MPPSC and think learn services. That's all for now. मिलते हैं फिर, bye, take care, thanks so much.